Hello and welcome guys, स्वागत है आपका FANTASY DECENT CHALLENGER में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग ICC Men's Odi Cricket World Cup की बात करेंगे। तो मैच होगा यहाँ पर अफ्रीका और नीदरलैंड के बीच में। तो चलिए दोनों ही टीम के प्लेयर पर एक बार नजर कर लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से स्मॉल लीग में लेके जाएंगे, कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से ग्रैंड लीग में पिक करेंगे, प्लस कौन सा प्लेयर हमारे लिए कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप के लिए बेस्ट चॉइस रहेगा उसके बारे में बात कर लेंगे। पिच रिपोर्ट देख लेते हैं एक बार, लास्ट में हमारी फैंटासी टीम भी देख लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हमें लेके जाना है और कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से ड्रॉप कर सकते हैं। सारी डिटेल्स इसी वीडियो में कवर करेंगे। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो बात करते हैं इस मैच की। इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगी कि यूट्यूब चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, क्योंकि ये पूरी टूर्नामेंट हम लोग इसी यूट्यूब चैनल के ऊपर कवर करेंगे। इसके साथ साथ यहाँ से आपको और भी कई सारी टूर्नामेंट्स के वीडियोस मिलने वाले हैं। वर्ल्ड कप तो हम लोग पूरा कवर करेंगे, लेकिन इससे साथ साथ यहाँ पर सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी शुरू हो गई है, उसको हम लोग कवर करेंगे। तंजानिया वुमन टी ट्वेंटी खेली जा रही है, C B F S T twenty खेली जा रही है, तो मतलब बहुत सारी टूर्नामेंट्स खेली जा रही है और सारे अच्छे मैचेस के वीडियो आपको यहीं पर मिलेंगे। तो यूट्यूब चैनल को सबसे पहले आपको सब्सक्राइब करना है, साथ ही में टेलीग्राम से भी जुड़िएगा, क्योंकि इस मैच की और आगे आने वाली सारी अच्छे मैचेस की फाइनल अपडेट और फाइनल मेरी स्मॉल लीग या ग्रैंड लीग की जो भी टीम रहेगी वो आपको telegram channel पर प्रोवाइड की जाएगी। तो जल्दी से telegram channel को ज्वाइन कर लेना और टेलीग्राम से जुड़ने के लिए लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप लोग को उसी लिंक से telegram channel को ज्वाइन करना है। बात करते हैं इस मैच की। तो ये मैच दोपहर में दो बजे Himachal Pradesh cricket association stadium Dharamshala में खेला जाएगा। One of the beautiful stadium. Pitch report ये वैसे तो बैटिंग के लिए अच्छी पिच है, हालांकि स्पिनर्स यहाँ पर अच्छा खासा डोमिनेट कर, आ, कर सकते हैं और दोनों ही मैच के अंदर किया अभी तक। वो एवरेज यहाँ पर ढाई सौ से प्लस में रन बन सकते हैं। अगर यहाँ पर अफ्रीका पहले बैटिंग करवाए तो ज़बरदस्त फॉर्म में यहाँ पर, और हो सकता है एक बार फिर से चार सौ का आंकड़ा देखने को मिल जाए, क्योंकि श्रीलंका के सामने इन्होंने चार सौ अट्ठाईस रन किए थे। तो I think अगर यहाँ पर भी इनकी पहले बैटिंग आ गई तो हो सकता है यहाँ पर चार सौ नहीं तो लगभग तीन सौ साढ़े तीन सौ तो आराम से बनाएगी। चेजिंग में यहाँ पर ज़्यादातर लगभग लगभग इक्वली आंकड़े ही हैं, तो टॉस इतना शायद मायने रखेगा नहीं। अभी वो तो डिपेंड करेगा यहाँ पर अफ्रीका के ऊपर कि वो पहले बैटिंग करते हुए जीतती है या फिर चेजिंग करते हुए जीतती है। लेकिन याद रखिएगा नीदरलैंड भाई बहुत मेहनत कर रही है। I think भले वो एसोसिएशन नेशन की तरफ से आ रही है, लेकिन काफ़ी मेहनत कर रही है यहाँ पर। तो हो सकता है यहाँ पर कभी भी बड़ा एडवांटेज, मतलब यहाँ से बड़ा उलटफेर देखने को मिल सकता है। और I think शायद इन्होंने ये कारनामा पहले भी अफ्रीका के साथ किया हुआ है, तो ध्यान में रखिएगा नीदरलैंड मतलब वन साइडेड मुकाबला तो लगभग लगभग 99% तो अफ्रीका ही जीतेगी, लेकिन ये कभी भी बड़ा पलटवार कर सकती है। विकेट्स की बात करते हैं, यहाँ पर छः मैच के अंदर 48 विकेट्स पेसर्स को मिली है, 36 विकेट स्पिनर्स को मिली है और लास्ट मैच के अंदर 12 विकेट पेसर्स के साथ यहाँ पर 7 विकेट स्पिनर्स को मिली थी। वेन्यू परफॉर्मेंस की बात करें तो दोनों ही टीम का मुकाबला अभी तक इस ग्राउंड के ऊपर हुआ नहीं है। और हेड टू हेड रिकॉर्ड की बात करें तो इन दोनों के बीच में छः सात मैच हुई, जहाँ से छः मैच अफ्रीका ने जीती है, नीदरलैंड ने एक भी मैच नहीं जीती और यहाँ से अबांडोनेड हो गया है। और ये जो कारनामा मैंने बताया ना वो उनका यहाँ से टी ट्वेंटी के अंदर हुआ था। कोई बात नहीं। अफ्रीका जो कि दो मैच के लिए दोनों ही यहाँ पर धमाकेदार जीत के आ रही है। ओपनिंग में यहाँ पर क्वांटन डीकॉक जो कि दो सेंचुरी, दो लगातार मैचेस के अंदर दो सेंचुरी एज अ प्लेयर के साथ कैप्टन वाइस कैप्टन इंपॉर्टेंस रहेंगे, सेफ रहेंगे। इसके अलावा ऐसे तेम्बा बहुमा इस मैच के लिए आपको एक बड़ा एडवांटेज दे सकते हैं और ये आपके लिए एक ट्रम्प कार्ड है, समझ लीजिएगा, क्योंकि ओपनिंग करवाते हैं और आज आप लोग इनसे बैटिंग से थोड़ी बहुत उम्मीद कर सकते हैं। इनके अलावा ऐसे बात करते हैं हम लोग यहाँ पर रूसी वान डेर डुशन की, ये भी इंपॉर्टेंट रहेगा। तो टॉप की बात करूँ तो, तो टॉप के तो ये जो चार प्लेयर हैं इन चारों में से किसी को भी ड्रॉप नहीं करना। हालांकि टेम्बा बावुमा को बहुत सारी पब्लिक ड्रॉप करेगी तो ये आपके ऊपर डिपेंड करेगा। बाकी तीनों प्लेयर को तो बिल्कुल ड्रॉप नहीं करना है, Quinton de Kock, van der Dussen और मरकरम। मरकरम भी आपके लिए एज अ प्लेयर के साथ कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप की चॉइस रहेंगे, डेफिनेटली लेके जाना है। इसके अलावा वैसे हेनरिक क्लासन दिखेंगे आपको, जो कि बत्तीस के पहली मैच के अंदर, उनतीस के दूसरी मैच के अंदर, और इसके पहले भी ज़बरदस्त फॉर्म में। देखो इनकी बैटिंग आ गई तो ऐसे बड़ा एडवांटेज दे कर सकते हैं। अगर यहाँ पर एक दो विकेट जल्दी गिर गई ऊपर की तो यहाँ पर हेनरिक क्लासेन उस लेवल के फॉर्म में यहाँ पर सेंचुरी भी कर सकते हैं, ध्यान में रखिएगा। हो सके तो रिस्क ले सकते हैं, बाकी स्मॉल लीग के लिए अभी के लिए लेके जाना रिस्क रहेगा। सेम चीज़ आती है, डेविड मिलर भी काफ़ी नीचे खेलते हैं। मार्को एनसन इस मैच के लिए आपके लिए कैप्टन वाइस कैप्टनशिप की चॉइस बनेंगे। हालांकि दोनों मैच के अंदर यहाँ पर दो दो विकेट निकाली, बारह छब्बीस रन किए लास्ट मैच के अंदर। इसके पहले भी इन्होंने बारह रन किए थे, जिसमें से एक सिक्सर शामिल थी और वो भी तगड़ी, बहुत ही ज़बरदस्त क्लास सिक्स से। तो अच्छी बैटिंग भी अच्छी करवा लेते हैं और बॉलिंग से भी तो आपको एडवांटेज देंगे। इसके अलावा से कंगीसो रबाडा, केशव महाराज, ये दोनों इंपॉर्टेंस रहेंगे। बाकी शमसी और लुंगी इंगिडी, इन दोनों में से किसी एक को या फिर दोनों को लीजिएगा। हो सके तो देखो अगर अफ्रीका पहले बैटिंग करवाती है तो I think इस सारे गेंदबाज के ऊपर आप लोग फोकस कर सकते हो और सारे गेंदबाज के ऊपर मतलब इन सारे गेंदबाज को लेके जा सकते हैं। हालांकि रन तो अच्छे खासे बनने वाले, लेकिन फिर भी ये दो तीन विकेट निकाल लेते हैं सारे के सारे गेंदबाज। देख सकते हो आप लोग सारे के सारे कंसिस्टेंट हैं। बेंच में से कोई भी प्लेयर खेलेगा तो इनके स्टैट्स अपडेट वगैरह telegram channel पे प्रोवाइड करेंगे आपको। चेंजेस तो शायद शायद नहीं होगा, 99% तो कोई भी चेंजेस चेंजेस नहीं होगा, लेकिन फिर भी अगर कोई होता है तो इसके अपडेट वगैरह मैं telegram channel पे दे दूंगा। नीदरलैंड की बात करें तो दो मैच के लिए दोनों के दोनों हार क्या रहे, लेकिन इन्होंने मेहनत बहुत ज़बरदस्त की है। उनकी मेहनत की बात करूँ ना तो ये जब ग्राउंड में भी आते हैं ना तो उनके हाथ में एक पर्चा रहता है, वो चिट्ठी रहती है, वो उसमें सब वो फील्ड कैसे सजाए और कौन से बॉलर्स को किस कंडीशन में बॉलिंग देनी है, ये सारी ये सब लिख के लाते हैं और पिच के ऊपर ही सारा डिटेल से मतलब उस उस चीज़ से हमें मालूम पड़ता है कि ये इनकी मेहनत क्या है। ओपनिंग की बात करें तो यहाँ पर विक्रमजीत सिंह और मैक्सो दाऊद दोनों ने ओपनिंग करवाया। दाऊद इतने अच्छे फॉर्म में नहीं है, लेकिन हम लोग यहाँ पर विक्रमजीत सिंह को ज़रूर लेके जाएंगे। ये डेफिनेटली अच्छी पिक है और बैटिंग भी ठीक ठाक करवा लेता है, बॉलिंग भी करवा लेता है। इसके लिए वैसे Colin Ackermann as a player very important, definitely लेके जाना है। बैटिंग से ज़बरदस्त फॉर्म है, साथ में ओवर्स भी पूरी, मतलब पूरी नहीं लेकिन ओवर्स करवा रहा है। बस डिलीडी इस टीम के सबसे बेहतरीन ऑलराउंडर, काफ़ी अनुभवी प्लेयर है। एज अ प्लेयर के साथ कैप्टन और वाइस कैप्टन करना चाहो तो कर सकते हो। पहली मैच के अंदर 67 रन किए, साथ में चार विकेट निकाली। दूसरी मैच की बात करूँ तो 18 रन किए, साथ में एक विकेट निकाला। ओवर्स पूरी करवाएंगे, बैटिंग से भी एडवांटेज देंगे, तो डेफिनेटली लेके जाना है। इसके अलावा वैसे तेजा निदामानुरु की बात करूँ तो ये ओके ओके रहेंगे। हालांकि इन्होंने रिसेंटली वेस्ट इंडीज़ के सामने एक सेंचुरी लगाई थी, 111 रन किए थे। बाकी परफॉर्मेंस ठीक ठाक है, अगर कोई चॉइस ना मिले तो ट्राई करिएगा। विकेट कीपिंग सेक्शन से स्कॉट एडवर्ड्स दिखेंगे, रिस्क लेना चाहो तो ले सकते हैं, क्योंकि विकेट कीपिंग सेक्शन से क्वांटन डी कॉक को आप लोग ड्रॉप नहीं कर सकते। तो अगर आपको स्कॉट एडवर्ड्स को लेना है तो जाहिर सी बात है आपको दो विकेट कीपर को लेना पड़ेगा, जो कि काफ़ी रिस्की रहेगा, क्योंकि अफ्रीका की गेंदबाजी भी काफ़ी ज़बरदस्त है। तो हमारा फोकस यहाँ पर गेंदबाजी के ऊपर रहेगा। इसके अलावा से साइबन एल्बेज की बात करते हैं तो ओके ओके जीएल में ट्राई करोगे। रूडोल्फ वाल्डेन इस प्लेयर को ले सकते हो, क्योंकि ये एक ज़माने में साउथ अफ्रीका की तरफ से ही खेलते थे। तो I think कहीं ना कहीं प्लेयर्स की कंडीशन वगैरह जानते हैं। हालांकि उस टाइम ये सारे प्लेयर्स तो अवेलेबल नहीं थे, शायद यहाँ पर I think de Kock available हो सकते हैं, बाकी तो ये सारी टीम अवेलेबल नहीं थी। रूडोल्फ वान डेर मर्व शायद यहाँ पर क्वांटन डी कॉक की विकेट वगैरह निकाल सकते हैं। बाकी तो ये एक लॉजिक इन लॉजिकली लॉजिकली जो भी समझो बात है, ट्राई करना चाहो तो कर सकते हैं, प्लेयर अच्छा है। रियान क्लेन को मैं अभी के लिए सजेस्ट नहीं करूँगा। आर्यन दत्त जो कि यहाँ पर स्टार्टिंग में आते हैं और डेथ में भी आते हैं, विकेट वगैरह निकाल सकते हैं, ट्राई करना चाहो तो कर सकते हैं। I think Paul van van Meekeren की बात करें तो इनके ऊपर भी भरोसा कर सकते हैं। हालांकि देख लेते फिर भी चॉइस तो देखो दोनों यहाँ पर कंसिस्टेंट विकेट निकाल रहे हैं। स्टार्टिंग में यहाँ पर आर्यन दत्ता और रियान क्लेन, डेथ उसमें यहाँ पर बस डी लीडी और आर्यन दत्त डेथ में डालेंगे। बाकी बेंच में से कोई भी प्लेयर खेलेगा तो इनके स्टैट्स और अपडेट वगैरह telegram channel पे मिलेंगे आपको। तो जल्दी से telegram channel को भी ज्वाइन कर लेना है और टेलीग्राम से जुड़ने के लिए लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, आप लोग को उसी लिंक से telegram channel को ज्वाइन करना है। यहाँ पर I think मुझे लगता नहीं कि यहाँ से देखो लोगन वान भी शायद अगर खेलेंगे तो खेलेंगे, बाकी तो कोई और कोई बदलाव शायद टीम नहीं करेगी। अभी के लिए देख लेते हैं हमारी फैंटासी टीम कौन सी हो सकती है, कौन से प्लेयर को हमें लेके जाना है और कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से ड्रॉप कर सकते हैं। तो विकेट कीपिंग सेक्शन से हम लोग क्वांटन डी कॉक को ही लेंगे। हालांकि क्लासन ज़बरदस्त फॉर्म में है, लेकिन अगर फिर भी अगर आपको लेना है तो पहले बैटिंग अगर अफ्रीका करवाए तो ही लेना, बाकी तो इनको लेके जाना खतरा है। बैटिंग सेक्शन में यहाँ पर आर वान डेर दुशन, इनके साथ टेम्बा बाउमा को एक बार फिर से लिया हमने, क्योंकि इनको पहली मैच के अंदर भी हमने लिया था। इसके साथ वी सिंह रहेंगे हमारी टीम के अंदर। बाकी तो यहाँ से अगर आप लोग चाहो तो मैक्सो दाउस को ले सकते हैं, ये ओपनिंग में आएगा। और डेविड मिलर का I think मुझे लगता नहीं कि बैटिंग आएगा, लेकिन फिर भी रिस्क लेना चाहो तो ले सकते हैं। ऑलराउंडर सेक्शन में यहाँ पर एडम मरकरम है, इनके साथ यहाँ पर बस दी लीडे, इनके साथ यहाँ पर मार्को एंसन और इनके साथ यहाँ पर कॉलिन एकरमैन हमारी टीम के अंदर रहेंगे। बाकी यहाँ पर भी कोई खास रिस्क लेने की ज़रूरत नहीं है। बैटिंग बॉलिंग सेक्शन में यहाँ पर कंगीसो रबाडा, तबरेज़ शम्सी और केशव महाराज को लिया है। यहाँ पर खास आपको यहाँ पर रूडोल्फ वान डेर मर्व को लेना है। जैसे कि मैंने आपको वीडियो में बताया ना, ये एक दौर था जहाँ पर वो अफ्रीका के मतलब अफ्रीका के लिए खेलते थे, साउथ अफ्रीका के लिए। तो है कुछ कंडीशन अगर वो प्लेयर्स के समझें, लेकिन वो जब अफ्रीका के सामने खेलते थे तब ये सारे प्लेयर्स अवेलेबल नहीं थे, ये भी एक कंडीशन है। आ, बाकी तो यहाँ पर लुंगी एंड गिडी को आप लोग खास ध्यान में रख सकते हो, हो सके तो इनको लेके जाएगा। बाकी नीदरलैंड की तरफ से मिकेरन भी अच्छे फॉर्म में, तो ये भी एक रिस्क बन सकता है आपके लिए। टीम की बात करते हैं तो टीम कुछ इस तरह से रहेगी हमारी कि कप्तान रहेंगे क्वांटन डिकॉक और वाइस कैप्टन ऐसे बस डी लीडे रहेंगे। इसके अलावा ऐसे चॉइस की बात करूँ तो एडम मरकरम बेस्ट चॉइस है कैप्टन वाइस कैप्टनशिप के लिए। कॉलिन एकरमैन के ऊपर रिस्क ले सकते हैं। बाकी तो टीम कुछ इस तरह से रहेगी, याद रहेगा इसमें कुछ बदलाव वगैरह हो सकते हैं। तो फाइनल टीम जो भी रहेगी वो टॉस के बाद आपको telegram channel पर मिल जाएंगी और टेलीग्राम से जुड़ने के लिए लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और बाकी वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को आप लोग लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आगे आने वाली और अच्छे मैचेस के वीडियो आपको इसी यूट्यूब चैनल के ऊपर जल्दी से जल्दी मिल जाएंगे। तो मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में, तब तक आप लोग पूरा वीडियो देखते रहो, अच्छे से एनालिसिस करो, अच्छी टीम बनाओ, अच्छी विनिंग करते रहो। हम लोग मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।